इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी है। फ्रेशर्स एलिजिबल रहेंगे, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Council of Scientific and Industrial Research, National Physical Laboratory, New Delhi की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी रहने वाली है, जहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोस्ट पर वैकेंसी रहने वाली है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपसे क्या मांगी गई है, सैलरी यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली है, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी और इंटरव्यू यहाँ पर आपका कब होने वाला है। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए। यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी पैंतीस साल रखी गई है और सैलरी यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आपको यहाँ पर एच आर ए प्रोवाइड किया जाएगा। अगली वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रॉनिक या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। सैलरी यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आप लोगों को यहाँ पर एच आर ए मिलने वाला है और इस पोस्ट का इंटरव्यू यहाँ पर आपका बाईस नवंबर को होने वाला है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आपको यहाँ पर एच आर ए मिल जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर प्रोजेक्ट एसोसिएट के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रॉनिक या फिर इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, इसके साथ आपके पास मिनिमम चार साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको बयालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आपको यहाँ पर एच आर ए प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी तीन पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये प्रति मंथ प्लस आपको यहाँ पर एच आर ए प्रोवाइड किया जाएगा। और भी यहाँ पर आपकी काफ़ी पोजीशंस पर वैकेंसी हैं जहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको लेना है और पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर है आपका नौ से दस बजे। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, आप ये इंटरव्यू दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।